हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। भाइयों, आज आपके लिए लेके आए हैं subwoofer filter बोर्ड का सर्किट, और उम्मीद है ये भी आपको पसंद आएगा। और सर्किट डायग्राम शुरू करने से पहले, सब कुछ यहाँ स्टार्ट करें उससे पहले मैं थोड़ा सा कुछ बता देता हूँ कि देखिए, मेरा ये कोई प्रोफेशन नहीं है। मैं अपने शौक़ के लिए सर्किट बनाता हूँ, मैं जॉब करता हूँ, उसके अलावा जब टाइम मिलता है मुझे खाली टाइम में आके मैं सर्किट बनाता हूँ। ये मेरा शौक़ है, इसलिए ना तो मेरी कोई रिपेयरिंग शॉप है, ना मैं वहाँ सीखने जाता हूँ और ना ही कोई मैं सिखा रहा हूँ किसी को। ये मेरा हॉबी है जो मैं सीख के सोचता हूँ लोगों की हेल्प हो जाए तो अच्छा होगा। लेकिन आजकल के लोग भी इतने होशियार हैं कि बस ज़रूरत की चीज़ चाहिए होती है उतना लिया, बाकी का मतलब नहीं है। वीडियो बनाया, वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन से मैं तो होता नहीं है खैर कोई भी मेरा पीडीएफ, लेकिन वीडियो के लास्ट से ही सीधा स्नैप लिया, फ़ोटो क्लिक किया और सीधे अपना डायग्राम बना लिया। तो मेरा सपोर्ट तो फिर बचता ही कहाँ है कि मैं अगर वीडियो बनाता हूँ उसमें मेरा टाइम जो जाता है बहुत लगता है, घर के फैमिली का टाइम निकाल के उनको टाइम ना दे के फैमिली का यहाँ बनाता हूँ वीडियो, तो कुछ तो सपोर्ट की उम्मीद रखता ही हूँ कि हाँ मुझे सपोर्ट मिलेगा लोगों से। तो कई बार मन नहीं होता कि वीडियो बनाने का, सपोर्ट नहीं मिलता, क्योंकि सब्सक्राइबर जिस हिसाब से हैं उस हिसाब से वीडियोस पे अगर एक हज़ार व्यू भी नहीं आते तो फ़ायदा नहीं लगता कि कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि लोग सही बात तो यह है सीखना चाहते नहीं हैं। आजकल सब रेडीमेड सामान के पीछे हैं, उन्हें वो मिल जाए बस उतना ही ठीक है, बाकी क्या करना है, बनेगा ना बने। और शॉर्ट वीडियोस के पीछे दुनिया ही पागल है, तो सब शॉर्ट वीडियो देखते हैं। तो भाई देखो, अच्छी बात है, मेरा भी जब तक मन है तब तक बनाऊंगा, किसी दिन मन नहीं हुआ तो हो सकता है मेरा उसी दिन वो लास्ट सर्किट हो, क्योंकि जब जहाँ लोगों को सीखने का शौक़ नहीं तो फिर सिखाने वाले को भी कहाँ से इंटरेस्ट आएगा। और जब सपोर्ट नहीं मिलता, लाइक तो करते नहीं, कई बार तो वीडियोस पे मुश्किल से कोई वीडियो डालूँ अगर शॉर्ट में तो वो हो सकता है मुश्किल से पहुँचे छः सात सौ व्यूज़ भी पहुँच जाए, हज़ार व्यू पहुँच जाए तो बड़ी बात है। आलतू फालतू की वीडियो भी मैंने बहुत देखे हैं जो उनकी रीच बहुत ज़्यादा है, कुछ नहीं होता इन चैनलों पे। तो इससे मुझे यही लगता है कि लोग सीखना नहीं चाहते। चलो, मेरी बातें बकवास लग रही होंगी सबको, मैं सर्किट स्टार्ट कर देता हूँ, इसका रिस्पॉन्स देखूँगा। पहले भी बताया था कई बार कि अगर रिस्पॉन्स सही मिलेगा तो वीडियो बनाया करूँगा, नहीं तो कभी भी बंद कर सकता हूँ। और thanks to AmplifierWorld वाले सर जो हैं, शैलेंद्र सिंह, शैलेंद्र यादव, उनसे मैंने काफ़ी कुछ सीखा है और उन्हीं से इंस्पायर होकर चैनल बनाया था।
तो ये मेरी हॉबीज़ थी इसलिए बना दिया। चलिए स्टार्ट करते हैं चैनल। तो देखिए यहाँ 45 यानी कि 4558 ये एक आईसी है जिस पे ये सर्किट ज़्यादातर ड्रा होता है और इसी पे हम देख लेंगे। इसकी पिनें जैसे कि आपको दिख रही हैं, ये तीन एक साइड की जो हमारा op amp होता है उसकी तीन पिनें हैं और सेकंड op amp होता है उसकी तीन पिनें यहाँ दी हुई हैं। ऊपर वाली बीसीसी है और नीचे वाली ग्राउंड है, यानी कि ये माइनस बारह वोल्ट से कनेक्ट होती है। इसमें ग्राउंड का कहीं भी ऑप्शन नहीं होता है, यानी कि प्लस बारह वोल्ट और माइनस बारह वोल्ट ही सप्लाई इसमें जाती है, बाकी और कुछ नहीं जाता है। चलिए देखते हैं। अब देखिए यहाँ मैंने रेजिस्टेंस दिखा रखी है 470, यहाँ 470 लिखा है तो ओम में इसकी वैल्यू है, अगर के में रहेगी तो मैं वहाँ लिखूँगा। तो इस तरह की हमारे दो लगेंगी इस सर्किट में और टेन के की रेजिस्टेंस होंगी वो यहाँ दो लगेंगी और ट्वेंटी टू के की रेजिस्टेंस है वो भी यहाँ दो लगेंगी और फिफ्टी सिक्स के वो वो यहाँ पे एक लगेगी, ठीक है। और उसके साथ ही एक पीएफ लगेगा जिसकी वैल्यू रहेगी 225 पीएफ की, ये सॉरी ये नंबर है पीएफ का। और आगे देख लेते हैं, एक और पीएफ रहेगा जिसका नंबर 104 रहेगा, ये भी एक लगेगा, ठीक है। और उसके साथ ही टोन कंट्रोल 100 के का लगेगा और यहाँ हम दो यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से दो लिख दिए। और जो कैपेसिटर लगेंगे स्मॉल में वो एक लगेगा 100 माइक्रोफैरेड, सॉरी 10 माइक्रोफैरेड का लगेगा यहाँ पे, और अगला वाला जो है वो 4.7 माइक्रोफैरेड का रहेगा। तो इस तरह से ये सर्किट हो जाता है। अब वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, तो उम्मीद है आप ध्यान से देखेंगे और पेशेंस रखेंगे, मैं धैर्य बना के देखते रहेंगे। तो चलिए आगे स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए पैंतालीस अट्ठावन आ चुकी है, वेलकम टू द सर्किट. और इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम इनपुट ही देख लेते हैं कहाँ से हमें मिलेगा। तो देखिए टेन के के जो दो वॉल्यूम हमने बताए थे उनको ही पहले ले लेते हैं। अब यहाँ समझ लीजिए, पहली पिन जो होती है वो सिग्नल की होती है, सेकंड पिन होती है वो हमारी रेफरेंस वोल्टेज, जो रेफरेंस सिग्नल हमारा जो जाता है यहाँ से कलेक्ट होके कितना कम ज़्यादा वो। लास्ट वाली पिन होती है वो ग्राउंड होती है। दो पिन हम यहाँ यूज़ करके बता देंगे। पहली वाली जो पिन है उस पर हम सिग्नल कहीं से नहीं देंगे, वो आपको जहाँ भी आपका बी टी बोर्ड लगा हुआ है वहाँ से मिलेगा मेन वॉल्यूम से, और नहीं है तो कोई मोबाइल या किसी चीज़ से चला रहे हैं तो वहाँ से सिग्नल दे सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। दूसरा भी हंड्रेड के, और मिडल वाली पिन से देखिए एक यहाँ रेजिस्टेंस लगी रहेगी बाईस के, और नीचे वाले के भी मिडल से एक रेजिस्टेंस लगी रहेगी बाईस के। अब एक लेफ़्ट चैनल हो जाएगा और एक ये राइट चैनल हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों को शॉर्ट करके हमें एक ही सिग्नल चाहिए क्योंकि यहाँ हम मोनो सिग्नल को एम्पलीफाई करेंगे। तो देखिए हो गया। इस तरह से यहाँ से इनपुट पे एक कैपेसिटर लगा रहेगा, ये देखिए इसका प्लस सिरा इस तरफ रहेगा, माइनस इस तरफ, रेड और ब्लैक कर दिया इसलिए क्योंकि समझने में आसानी हो। यहाँ मार्क भी किए हुए हैं, इसलिए कि ये माइनस का सिरा है, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यहाँ तक। आगे देखते हैं, टेन माइक्रोफैराड जैसा कि लिख दिया यहाँ, और यहाँ से ये सीधा पिन नंबर छः पे चला जाएगा, जिस पे टू इन माइनस लिखा हुआ है, ठीक है। ये हो गया। अब सात से हमें आउट मिलेगा, सेवन से जो आउट मिलेगा हमें, तो वो देख लीजिए, वो एक रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा, जो कि हमारे टेन के की रेजिस्टेंस रहेगी, और यहीं से सीरीज़ में एक रेजिस्टेंस और रहेगी, वो भी टेन के की रहेगी। देखिए तो ये भी टेन के है जैसा कि यहाँ लिखा है, मैंने यहाँ सब रेजिस्टेंसों पे लिख दिया इसीलिए प्रॉब्लम ना हो, और बोल के बता देता हूँ। और ये सारी क्वार्टर वोट में है, अगर हाफ वोट या वन वोट रहेगी तो मैं ज़रूर वहाँ लिखूँगा। और इसके साथ ही ये देखिए पिन नंबर तीन पर चली जाती है, यानी कि जो सात से हमें आउट मिलेगा सेवन से, वो दो रेजिस्टेंस से होते हुए इस तरह से और पिन नंबर तीन पे चला जाता है। अब ये रेजिस्टेंसों का आगे भी सर्किट है, वो देख लेंगे। उससे पहले हम देखते हैं कि जो हमें सेवन नंबर से आउट मिलता है उसका फीडबैक हमारा सिक्स नंबर पिन पे भी जाता है, जो एक रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा। देखिए यहाँ एक फिफ्टी सिक्स के की रेजिस्टेंस लगेगी, जो सात और छः के बीच में, मतलब सेवन और सिक्स के बीच में लग जाएगी, इस तरह से जुड़ जाती है। तो ये सर्किट से यहाँ से होते हुए यहाँ आ गई और यहीं से आउट होके यहाँ हमें आगे मिल जाएगा, ठीक है। अब इस सर्किट पे क्या होता है कि जो हाई फ्रीक्वेंसी और बचती है उसको हम ग्राउंड कर देंगे। तो यहाँ ग्राउंड के लिए हम एक पीएफ यूज़ कर लेंगे। तो इसकी वैल्यू जो रहेगी वन ज़ीरो फोर, सॉरी इसका जो नंबर रहेगा वन ज़ीरो फोर रहेगा और सीधे ही ग्राउंड से कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। देखिए ये ग्राउंड से हो गया और इसे हम सीधा ज़ीरो वोल्ट ग्राउंड पे ले चलते हैं और यहाँ मैं लिख देता हूँ जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। यहाँ ज़ीरो वोल्ट या जीएनडी यही होगा, जो ज़ीरो वोल्ट होगा उसी को जीएनडी मान के चलेंगे। तो चलिए इसे आगे भी कनेक्ट कर देते हैं जिससे कि आपको पता चलता रहे, क्योंकि हमारी पाँच नंबर पिन भी डायरेक्ट इससे कनेक्ट होगी, ठीक है। तो ये हो गई। अब इसके आगे का सर्किट देख लेते हैं। हमें आउट यहाँ से जो मिलेगा जो, तो वो देख लेते हैं। देखिए आउट हमें एक नंबर पिन से मिलेगा, जो एक कैपेसिटर से होते हुए जाता है। अब कैपेसिटर का प्लस सिरा इस तरफ रहेगा, माइनस इस तरफ रहेगा, जैसे पट्टी दी हुई है। यहाँ से जो अब आउट मिलेगा ये 4.7 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर रहेगा। यहाँ से आउट जो मिलेगा वो हमारा आउटपुट के लिए चला जाएगा एम्पलीफायर सेक्शन में। तो आउट में ये सिग्नल का वायर हो जाएगा और ग्राउंड से हमारा ग्राउंड कनेक्ट हो जाएगा जीएनडी वाले से, ठीक है। तो यहाँ से आउटपुट इन दोनों वायरों के बीच से हमें मिल जाएगी। <clears throat> तो अभी सिग्नल ये, सॉरी, अभी ये पूरा सर्किट नहीं हुआ है, अभी तो और पिनें बची हुई हैं इसकी, तो वो भी देख लेते हैं। अब क्या होता है, फीडबैक हमें दो नंबर पे भी देना पड़ेगा यहीं से, क्योंकि फीडबैक में उसके हिसाब से देना पड़ता है गेन के हिसाब से। तो यहाँ से फीडबैक हमने यहाँ से डायरेक्ट दे दिया और इसी फीडबैक से एक पीएफ लगा रहेगा इसी फीडबैक के साथ में।
दो नंबर पिन से एक पीएफ आएगा और इसकी वैल्यू रहेगी टू टू फाइव, दो सौ पच्चीस रहेगी ये वैल्यू और ये सीधे यहाँ कनेक्ट हो जाएगा। मतलब कि सेवन नंबर जो आउट आ रहा था वहाँ एक रेजिस्टेंस के बाद कनेक्ट होगा। तो देख लीजिए यहाँ हो गया ये इस तरह से। अब इसकी यहाँ ज़रूरत क्या थी, तो ये है कि ये आपके जो सर्किट में फ्रीक्वेंसी को डिसाइड करेगा कि आपको सिर्फ बेस बेस चाहिए होगा, बास जो आता है आपके सर्किट में तो वो आएगा। और अगर इसको आप चेंज करेंगे नंबर को तो आपको वॉइस भी सुनाई देगी, अदर फ्रीक्वेंसीज भी सुनाई दे सकती हैं उसमें, अगर आप इस पीएफ की वैल्यू को चेंज करते हैं तो। तो आप यही रखिए इसमें, तो आपको सिर्फ बेस सुनाई देगा, बाकी कोई भी अदर फ्रीक्वेंसी नहीं सुनाई देगी। तो ये हो गया। इसके बाद में हम आगे देखते हैं कि लास्ट पिन यहाँ बची हुई है इसकी, वो भी कनेक्ट कर देते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो आप सब्सक्राइब कर ही लें, क्योंकि ऐसे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे अगर आप जुड़े रहेंगे चैनल पे तो। और हो सकता है बहुत सारे वीडियो हमने बना भी दिए हैं तो वो आपको हेल्प करें। और आगे देखते हैं आप कहाँ से क्या देख रहे हैं वो ज़रूर बता दें, और लाइक तो कर ही देंगे क्योंकि इतना लंबा चौड़ा भाषण हो ही गया है वीडियो में आगे, तो लाइक कमेंट तो कर ही सकते हैं। तो देखिए इसे और जोड़ देते हैं। तो यहाँ चार नंबर पिन है जो हमारी माइनस ट्वेल्व वोल्ट सप्लाई से जुड़ी रहती है, तो उसे हम जोड़ लेंगे। ये चार सौ सत्तर ओम की रेजिस्टेंस के थ्रू सीधे हमारी माइनस ट्वेल्व वोल्ट की सप्लाई से जुड़ जाएगी आगे, ठीक है। यहाँ से आगे नहीं दिखाया था हमने क्योंकि कोई ज़रूरत भी नहीं थी, यहाँ बता दिया कि इस पॉइंट से आगे माइनस ट्वेल्व वोल्ट चला जाएगा। ऐसे ही एट नंबर की जो पिन है उससे भी जुड़ा रहेगा एक हमारा रेजिस्टेंस, तो वो भी देख लेते हैं। देखिए इस तरह से, और चार सौ सत्तर ओम का ये रेजिस्टेंस रहेगा और ये प्लस बारह वोल्ट की सप्लाई पे जुड़ा रहेगा। अब वैसे तो रिकमेंडेशन ये रहती है कि चार नंबर पिन और ग्राउंड के बीच में आप हंड्रेड माइक्रोफैरेड का आप एक कैपेसिटर लगा सकते हैं, सोलह वोल्ट या पच्चीस वोल्ट, ऐसे ही इस तरफ भी लगा सकते हैं अगर नॉइज़ आती है तो, और नहीं आती है तो आप इस तरह भी कर सकते हैं डिज़ाइन में कोई दिक्कत नहीं है अगर नॉइज़ नहीं आती है तो। तो ये दोनों ही हो गए। अब लास्ट में बचता है हमारा ग्राउंड, जो कि हमने अभी तक कंट्रोल वॉल्यूम को नहीं दिया है, तो वो भी दे देते हैं क्योंकि इनपुट सिग्नल पे फिर प्रॉब्लम आपको ना हो। तो ये देखिए इस तरह से लास्ट पिन पे जुड़ जाएगा जाके हमारा ग्राउंड, और ऐसे ही यहाँ वाली पिन पे भी जुड़ जाएगा लास्ट पे। तो इस तरह से ये सर्किट अब यहाँ पूरा होता है। हालांकि मैंने टेस्ट नहीं किया है, टेस्ट मैं करता हूँ तो अपने पैसों से कंपोनेंट ला के तभी टेस्ट करता हूँ, क्योंकि मुझे कोई कहीं से इनकम नहीं है, यूट्यूब से भी कोई कमाई नहीं होती है बहुत विशेष, क्योंकि दो साल हो गए मुझे लगभग चैनल बनाए हुए, आज तक एक पैसा मैंने इससे विड्रॉ नहीं किया है कोई। तो चलिए वो अलग बात है, होगा ना हो वो बात अलग है। आगे देखते हैं।
यहीं पे ये वीडियो ख़त्म होता है और हो सकता है ये सर्किट आपकी हेल्प करेगा। बहुत से लोगों का कमेंट था कि ये सर्किट बना दें आप, तो मैं सोच रहा था टेस्टिंग के बाद ही बनाऊं, लेकिन ज़्यादा डिमांड होने के लिए विदाउट विदाउट टेस्टिंग के ही बना दिया है। तो आप इसे बनाएं और यूज़ कर सकते हैं आसानी से। तो ये आज का वीडियो था, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।